Hello everyone, this is AV और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कस्टम अलर्ट डायलॉग बॉक्स के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने बात करी थी कि कैसे हम अलर्ट डायलॉग बॉक्स बना सकते हैं जो हमको बाय डिफ़ॉल्ट मिलता है हमारे android के अंदर, वो हम कैसे बना सकते हैं वो हमने लास्ट वीडियो में चेक किया था। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम हमारा खुद का कस्टमाइज़ कैसे बना सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को फटाफट लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना। तो हम आ चुके हैं हमारे android studio के अंदर। यहाँ पर हमारा android studio जो है ये ओपन है, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहले हमको हमारा कस्टम अलर्ट डायलॉग बॉक्स जब बनाना होता है तब हमको क्या करना पड़ेगा, पहले हमको हमारा कस्टमाइज लेआउट बनाना पड़ेगा कि हमारा जो अलर्ट डायलॉग बॉक्स होगा वो कैसा दिखने में होगा। तो हमको क्या करना पड़ेगा, पहले एक लेआउट बनाना पड़ेगा। उसके लिए हम क्या करते हैं, हमारे रिसोर्स फोल्डर के अंदर हमारे पास लेआउट का एक फोल्डर होता है, ठीक है, जिसके अंदर सारी हमारी एक्सएमएल फाइल होती है। तो लेआउट पे हम क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पर न्यू पर जाते हैं। न्यू पर जाने के बाद हमारे पास यहाँ पर एक ऑप्शन होता है एक्सएमएल का। इस एक्सएमएल पर क्लिक करो, यहाँ पर लेआउट एक्सएमएल फाइल है, इस पर क्लिक करो और यहाँ पर हमारे पास लेआउट एक्सएमएल फाइल हम बना सकते हैं। सिंपली यहाँ पर लेआउट फाइल नेम मैं लेआउट ही रहने दूंगा, कोई चेंजेस नहीं करूँगा, आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो फाइल का नेम। बस ये ध्यान रखना कि जो भी नेम होगा उसके बीच में स्पेस नहीं होना चाहिए, ठीक है, और कैपिटल लेटर नहीं होना चाहिए। अगर स्पेस होगा तो वो एरर देगा, ठीक है। फिनिश करते हैं। यहाँ पर मैं फिनिश करता हूँ। जैसे ही मैंने फिनिश किया, यहाँ पर हमारी जो क्लास है ये बनना शुरू हो चुकी है। यहाँ पर हमारी जो क्लास है ये बन करके रेडी हो चुकी है। इस यहाँ पर इसको क्लोज कर दिया। अब यहाँ पर स्प्लिट करके दिखाते हैं। यहाँ पर हमारे डिज़ाइन भी अवेलेबल है और साइड में हमारा कोड भी अवेलेबल है। हमको क्या करना है, अब हमको हमारा कस्टम अलर्ट डायलॉग बॉक्स बनाना है। तो वो कैसे बनाएंगे, उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर हमारी जो लेआउट की विड्थ है ये अभी मैच पेरेंट है, तो इसको मैच पेरेंट को कट करके मैं कर दूंगा यहाँ पर फिल पेरेंट, ठीक है, फिल अंडरस्कोर पेरेंट, बिल्कुल सही है, ठीक है। इसके बाद जो हमारी हाइट है इसको हम चेंज करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पर रख देता हूँ एट्टी डी पी, ठीक है, एट्टी डी पी ले लेते हैं, परफेक्ट है। तो अब यहाँ पर हमारा जो लेआउट होगा उसका हमको बैकग्राउंड कलर भी देना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पर बैकग्राउंड कलर ले लेता हूँ। तो मैं सिंपली यहाँ पर लेता हूँ बैकग्राउंड और यहाँ पर मेरे को कलर देना है। तो कलर यहाँ पर आप यहाँ से प्रीसेट में से भी ले सकते हो, अगर वो नहीं लेना तो कलर पिकर में से भी ले सकते हो। जैसे कि अभी मैंने ब्लैक सेलेक्ट किया, यहाँ लाइन नंबर लिखा हुआ है हमारे पास फाइव। इस फाइव पर देखो आपको यहाँ पर ब्लैक कलर का एक बॉक्स दिख रहा है, ठीक है। इस पर जब क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके पास ये ऑप्शन आएगा, ठीक है। यहाँ पर कस्टम का भी ऑप्शन होता है, इस पर क्लिक करो, कलर पिकर ओपन होगा, अपने हिसाब से कोई भी कलर यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर रेड कलर ले लेता हूँ, ठीक है, रेड ज़्यादा डार्क हो जाएगा, एक काम करता हूँ लाइट ब्लू लेता हूँ, लाइट ब्लू, ये बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है। बाहर कहीं भी क्लिक करोगे लाइट ब्लू कलर जो है हमारा सिलेक्ट हो गया। अब इसके बाद हमारी जो डायलॉग बॉक्स होगा इसकी ओरिएंटेशन भी देना पड़ेगी, तो मैं यहाँ पर ओरिएंटेशन वर्टिकल प्रोवाइड करवा देता हूँ, बिल्कुल सही है। ओरिएंटेशन देने के बाद अब हमारा जो लीनियर लेआउट है ये रेडी है। अब इसके अंदर क्या-क्या हमारे एलिमेंट आएंगे। सबसे पहला हमारा आएगा एक टेक्स्ट व्यू, जिसके अंदर हमारा डायलॉग बॉक्स में जो भी टेक्स्ट होगा वो कैसे लिखना है, क्या टेक्स्ट होगा वो हमको दिखाना पड़ेगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर मैं लेता हूँ टेक्स्ट व्यू, ठीक है। इसकी जो हाइट, इसकी जो विड्थ होगी वो रैप कंटेंट होगी और जो हाइट होगी वो भी मैं यहाँ पर रैप कंटेंट दूंगा। अब इसके बाद नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर मैं ग्रेविटी देता हूँ, लेआउट ग्रेविटी, और इसको देता हूँ सेंटर। परफेक्ट है। यहाँ पर लेआउट मार्जिन देता हूँ, मार्जिन यहाँ पर मैं दे दूंगा ten D P, ten D P बिल्कुल परफेक्ट होगी, ठीक है। नीचे आ जाते हैं। अब हमको हमारा टेक्स्ट देना पड़ेगा कि हमको क्या टेक्स्ट दिखाना है हमारे डायलॉग बॉक्स के अंदर। तो वो जो हमारा टेक्स्ट होगा वो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, do you really want to exit. एक एग्जिट के लिए बनाते हैं कि जब भी आप किसी चीज़ से, किसी भी अपनी एप्लीकेशन से एग्जिट बटन पर क्लिक करोगे तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन होकर के आएगा, जहाँ पर आपको शो करेगा यस और नो की दो बटन्स होंगी और आपको शो करेगा कि आपको सच में एग्जिट करना है तो यस प्रेस करो, और अगर एग्जिट नहीं करना है तो नो प्रेस करो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ डू यू, और इसके बाद यहाँ पर ले लेता हूँ question mark, do you really want to exit question mark complete, ठीक है। इसके बाद अब हमारे पास आएगा टेक्स्ट कलर। यहाँ पर मैं देता हूँ टेक्स्ट कलर जो कि होगा हमारा वाइट। टेक्स्ट का साइज भी दे देते हैं, यहाँ पर लेते हैं text size, sorry style, style तो बोल्ड कर देते हैं, ठीक है, स्टाइल भी ले लेते हैं। अब ले लेते हैं साइज़, टेक्स्ट का साइज़। टेक्स्ट का साइज़ यहाँ पर रहेगा टेन डी पी। पहले देख के देखते हैं टेन डी पी में कैसा दिख रहा है, ज़्यादा छोटा है, एक काम करते हैं फिफ्टीन कर लेते हैं, फिफ्टीन डी पी, ठीक है, फिफ्टीन डी पी बिल्कुल परफेक्ट रहेगा, ठीक है। यहाँ पर मैं लेआउट जो है हमारा इसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाता हूँ, तो देख सकते हो आप यहाँ पर हमको देखने के लिए मिल रहा है। वाइट कलर एक्चुअली विजिबल नहीं हो रहा, तो इसको टेक्स्ट का कलर जो है ये ब्लैक कर देते हैं। अब ये विजिबल हो रहा है, do you want to exit, ये जो हमारा टेक्स्ट है वो बिल्कुल प्रॉपरली हमको यहाँ पर विजिबल हो रहा है, ठीक है। फिफ्टीन से आप बढ़ा सकते हो, ठीक है, यहाँ पर ट्वेंटी भी कर सकते हो, लेकिन ट्वेंटी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। एक काम, चलो ट्वेंटी रहने देते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। अब ये जो हमारा टेक्स्ट व्यू है ये कंप्लीट हो गया, इसको कर देते हैं यहाँ पर क्लोज। टेक्स्ट व्यू अब हमारा बन गया। अब इसके नीचे do you really want to exit के नीचे हमारे पास दो बटन्स होंगे जहाँ पर यूजर यस या फिर नो पर प्रेस करेगा। जब यस पर प्रेस करेगा तो एग्जिट हो जाना चाहिए, नो पर प्रेस करेगा तो कैंसिल हो जाना चाहिए। तो वही करने के लिए अब हमको यहाँ पर दो बटन चाहिए। तो अब यहाँ पर हम दोबारा से पहले लीनियर लेआउट लेंगे, क्योंकि आजू बाजू हमारी दो बटन्स होंगी। तो यहाँ पर हम लीनियर लेआउट लेते हैं, ठीक है। इसकी जो विड्थ होगी वो रैप कंटेंट रखते हैं और हाइट जो होगी वो भी रैप कंटेंट रखते हैं। इसके बाद यहाँ पर भी लेआउट की ग्रेविटी हमको सेंटर देना पड़ेगी, परफेक्ट है। बैकग्राउंड देना पड़ेगा, यहाँ पर मैं बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ, यहाँ पर पहले वाइट देता हूँ, ठीक है, और फिर यहाँ कलर पिकर से कस्टमाइज कर लेता हूँ इसको। यहाँ पर इसको मैं रेड सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर ये रेड बिल्कुल सही है, ठीक है। इसके बाद हमको यहाँ पर देना पड़ेगा ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन हमारा रहेगा हॉरिजॉन्टल, यहाँ पर मैं हॉरिजॉन्टल ले लेता हूँ। हमारा जो ओरिएंटेशन रहेगा हमारे लीनियर लेआउट का बटन्स का वो हॉरिजॉन्टल रहेगा इस बार। और इसके साथ में अब हमारा ये चीज़ कंप्लीट होती है लीनियर लेआउट के अंदर, अब और कुछ नहीं लेना, तो हम इसको यहाँ से क्लोज करते हैं, ठीक है।
अब लीनियर लेआउट जो हमने नया ये जो बनाया, अब इसके अंदर हम दो बटन्स को लेंगे। तो बटन्स को लेने के लिए हम सिंपली यहाँ पर बटन्स सेलेक्ट करते हैं। वृत्त यहाँ पर मैं लेता हूँ हंड्रेड डी पी, हंड्रेड डी पी लेकर के देखते हैं, और जो हाइट होगी वो थर्टी फाइव डी पी लेकर के देखते हैं। अब यहाँ पर बटन का साइज़ आप देख सकते हो कैसा हमको बटन का देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पर आप बटन का जो साइज़ है ये देख सकते हो। यहाँ पर हमारा जो लेआउट की वृत्त है वो भी हमने रैप कंटेंट करी है। काम करते हैं लीनियर लेआउट जो हमने सेकंड वाला लिया है इसकी रैप कंटेंट को चेंज करके इधर पर मैं करता हूँ मैच पेरेंट, वृत्त को मैच पेरेंट करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये बटन ले ली। अब बटन का जो हमारा बैकग्राउंड होगा वो भी हमको देना पड़ेगा। तो बैकग्राउंड में यहाँ पर कलर वाइट दे देता हूँ। यहाँ पर हमारा जो बटन का जो बैकग्राउंड टिंट है वो वाइट हो गया, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। अब इसके बाद नीचे आते हैं। अब बटन के ऊपर हमको जो टेक्स्ट दिखाना है वो कैसे दिखाएंगे, तो उसके लिए हम सिंपली यहाँ पर लेते हैं टेक्स्ट और इधर पर मैं देता हूँ यस, ठीक है, परफेक्ट है। अब जो टेक्स्ट का साइज होगा, टेक्स्ट का पहले कलर चेंज करते हैं क्योंकि टेक्स्ट का कलर भी वाइट है और जो बैकग्राउंड है वो भी हमारा वाइट है, तो हम इसको ब्लैक कर देते हैं, बिल्कुल सही है। तो अब देखो यहाँ पर हमारी जो बटन है इधर पर हमको देखने के लिए मिल रहा है हमारा टेक्स्ट यस बटन के ऊपर देखने के लिए हमको यहाँ पर मिल रहा है। अब इसके बाद टेक्स्ट का जो स्टाइल है वो भी हम यहाँ पर बोल्ड कर देते हैं थोड़ा सा, ठीक है, तो ये बोल्ड हो गया। और इसके बाद अब इसको कर देते हैं क्लोज। तो हमारी एक बटन जो है ये बन करके रेडी हो चुकी है। अब क्या करना है, सेम इस कोड को मैं दोबारा यहाँ से कॉपी करता हूँ और नीचे यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। सेम कोड को मैंने बटन वाले कोड को कॉपी किया और नीचे पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पर दो यस के बटन्स दिख रहे हैं, ठीक है, साइज सेम रहेगा, सारी चीज़ें सेम रहेगी। टेक्स्ट में बस हम यहाँ पर नो कर देंगे, बिल्कुल परफेक्ट है। और एक काम करते हैं, ये जो हमने लेआउट को मैच पेरेंट किया था इसको मैच पेरेंट नहीं, इसको वापस से रैप कंटेंट करते हैं, वरना हमारा जो लेआउट है ये गड़बड़ हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर भी हमने क्योंकि रैप कंटेंट लिया हुआ है। अब यहाँ पर बटन्स जो हैं दोनों दिख रही हैं। अब दोनों बटन्स बहुत पास में है तो थोड़ा सा बीच में गैप बनाना पड़ेगा। तो उसके लिए हम यहाँ पर जो हमारी सेकेंड बटन है और यहाँ पर मैं लेता हूँ लेआउट मार्जिन लेफ्ट से, यहाँ पर मैं लेआउट मार्जिन लेफ्ट देता हूँ। यहाँ पर मैं फिफ्टी दूंगा तो देखो इतना गैप मिल गया हमको, और 15 दूंगा तो थोड़ा कम गैप मिला। तो एक काम करते हैं यहाँ पर 20 देते हैं तो थोड़ा ज़्यादा गैप हमको मिल जाएगा। 20 डीपी बिल्कुल सही है। अब ये जो बटन है ये हमारी थोड़ी बॉर्डर से भी चिपकी हुई लग रही है, ठीक है, तो इसको भी एक काम करते हैं थोड़ा सा यहाँ से देता हूँ मैं। तो यहाँ पर लेंगे layout margin right, sorry left लेना पड़ेगा। लेआउट मार्जिन लेफ्ट लेकर के यहाँ पर जैसे ही मैं 15 देता हूँ तो आप यहाँ पर देखो बटन थोड़ी सी हमारी बॉर्डर से, से शिफ्ट होकर राइट में चली गई है, ठीक है। तो यहाँ पर 15 ज़्यादा हो गया, ten D P, ten D P is perfect, ठीक है। सेम चीज़ यहाँ पर भी करेंगे, यहाँ पर हम देंगे राइट से, तो यहाँ पर लेआउट मार्जिन राइट देते हैं, ठीक है, और यहाँ पर भी टेन डी पी बिल्कुल सही है, टेन डी पी बिल्कुल परफेक्ट है। अब जो हमारा लेआउट है ये अभी मैंने बेसिक सा लेआउट बनाया है, आप इसको और थोड़ा सा कस्टमाइज़ कर सकते हो और अपने हिसाब से डिज़ाइन कर सकते हो, ठीक है। अब ये एक्सप्लेन करने के लिए बनाया है, यहाँ पर फॉन्ट वगैरह की स्टाइल वगैरह और भी आप चेंज कर सकते हो। अभी हमारे पास लेआउट में रेड कलर बहुत ही बेकार लग रहा है तो इसको चेंज कर देते हैं हम यहाँ से। लीनियर लेआउट में रेड कलर जो सेलेक्ट किया था इसको चेंज करके मैं यहाँ पर वाइट कर देता हूँ, या फिर हाँ इसको वाइट कर देता हूँ, ठीक है। और जो बटन्स का कलर है इनको ब्लैक कर देता हूँ।
बटन्स का कलर ब्लैक कर दिया और बटन के जो टेक्स्ट का कलर है वो वाइट कर देते हैं। यहाँ पर ये सही है, ठीक है। सेम चीज़ सेकंड बटन में भी करेंगे, बैकग्राउंड टिंट को हम कर देंगे ब्लैक और जो हमारा टेक्स्ट कलर है ब्लैक, इसको चेंज करके कर देंगे यहाँ पर वाइट। ये बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है। हमारा जो लेआउट है ये अभी इतना बन करके रेडी हो चुका है। अब क्या करना है, अब हमको यहाँ पर आईडीज़ देना पड़ेगी। आईडी क्यों देना पड़ेगी, क्योंकि जब हमारी बटन पर क्लिक होगा तब हमको पता चलना चाहिए कि हमारा बटन्स काम कर रही हैं या फिर नहीं कर रही हैं। तो हम क्या करते हैं, बटन पहली बटन में आईडी देते हैं, आईडी आईडी और फिर यहाँ पर देते हैं यस, यस बी टी एन, बिल्कुल सही है, ठीक है। सेम चीज़ सेकंड बटन पे भी देंगे, यहाँ पर नीचे आते हैं, यहाँ पर लेते हैं आईडी आईडी और फिर यहाँ पर नो बी टी एन, बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है। दोनों बटन्स की आईडीज़ हो गई। अब हम आ जाते हैं हमारी मेन एक्टिविटी पर, ठीक है। मेन एक्टिविटी पर आकर के अब हम हमारा डायलॉग बॉक्स बनाते हैं। डायलॉग बॉक्स कैसे बनाएंगे, तो सिंपली आपको लेना है डायलॉग, यहाँ पर मैं लेता हूँ डायलॉग और इसको भी देता हूँ dialog, dialog dialog equals to new dialog, ठीक है। और इसके अंदर पास कर देना है अपन को दिस, दिस पास करके इसको कर देंगे क्लोज। नीचे आते हैं। अब हमको हमारे डायलॉग का पहले लेआउट बताना पड़ेगा कि हमको कौन सा लेआउट सेट करवाना है हमारे डायलॉग बॉक्स के अंदर। तो simply dialog dot set content view और इसके अंदर अब हमको हमारा layout dot X M L file है इसके बारे में बताना पड़ेगा। तो यहाँ पर सिंपली लेंगे आर डॉट लेआउट, क्योंकि हमारा आर जो है रिसोर्स फोल्डर का है, लेआउट फोल्डर हमारा रिसोर्स के अंदर है, फिर लेआउट फोल्डर के अंदर हमारी लेआउट नाम से एक्सएमएल क्लास है, तो यहाँ पर लेआउट को सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये चीज़ हो गई, कौन सा लेआउट हमारे डायलॉग बॉक्स के अंदर हमको यूज़ करना है वो हमने हमको हमारे कोड को बता दिया। अब हमारा डायलॉग बॉक्स तो चलना चाहिए, तो एक बार क्या करते हैं, यहाँ पर मैं लेता हूँ डायलॉग और यहाँ पर करता हूँ मैं डॉट शो, शो करवा करके अब एक बार ऐप को रन करता हूँ तो यहाँ पर देखने मिलेगा आपको हमारा डायलॉग बॉक्स। यहाँ पर मैं इसको रन करता हूँ, कोड को मैंने रन किया, स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन है, यहाँ पर हमारा जो एप्लीकेशन है ये रन होना शुरू हो गई और यहाँ पर आप चेक कर सकते हो हमारा जो लेआउट है वो हमको देखने के लिए मिल रहा है, हमारा जो डायलॉग बॉक्स है वो हमको देखने के लिए मिल रहा है। बट बटन पर जब हम क्लिक कर रहे हैं तो कोई भी हमको फंक्शन नहीं होते हुए दिख रहा। क्यों? क्योंकि अभी हमने बताया नहीं है। अब ये फंक्शन कैसे करवाएंगे, देखो अब यस बटन पर क्लिक होगा, नो बटन पर कैसे क्लिक होगा, उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, बटन्स के ऊपर ऑन क्लिक लिसनर लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या करते हैं, यहाँ पर आते हैं, पहले बटन्स को फाइंड कर लेते हैं। तो बटन्स यहाँ पर मैं लेता हूँ यस, कॉमा दे करके सेकंड बटन हमारी नो, नीचे आ जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर फाइंड व्यू बाय आईडी करेंगे तो डायलॉग डॉट शो जहाँ पर हमने लिया है इसके नीचे आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर लेंगे is equals to dialog dot dialog dot find view by ID R dot ID dot yes B T N और क्लोज कर देंगे। सेम चीज़ हम करेंगे हमारे नो बटन के साथ भी। कोड को कॉपी करके नीचे पेस्ट करता हूँ, यस की जगह पर कर देते हैं यहाँ पर नो, और ये जो हमारा यस बी टी एन है इसको चेंज करके कर देते हैं यहाँ पर नो बी टी एन, बिल्कुल परफेक्ट है। दोनों बटन्स आ गई हमारी। अब इन बटन्स पर हमको क्लिक लिसनर लगाना पड़ेगा, तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर लेते हैं yes dot on click listener new View on click listener. जैसे ही यहाँ पर कंप्लीट किया कोड ऑन क्लिक लिसनर के अंदर, अब हमारे पास देखो येस पर क्लिक होगा तो हमारे पास कोई दूसरी एक्टिविटी तो अभी है नहीं तो जिस पर हम रीडायरेक्ट करवा पाएँ या फिर ऐप को क्लोज कर पाएँ। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक टोस्ट लगा देते हैं जिससे हमको पता चलेगा कि हमारी बटन काम कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लेता हूँ टोस्ट, यहाँ पर टोस्ट लिया, ठीक है। यहाँ पर ये ऑटो कंप्लीट होकर के आ गया है। यहाँ पर टैब प्रेस करते हैं, टेक्स्ट पर आ गए। यहाँ पर जब येस बटन पर क्लिक होगा तो हमको येस दिखाना है टोस्ट के अंदर, तो हमको यस देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। अब सेम चीज़ नो बटन के साथ भी करते हैं। यहाँ पर मैं सिंपली लेता हूँ no dot on click listener new view dot on click listener, ठीक है। ये बिल्कुल परफेक्ट लग गया। अब इसके अंदर भी सेम टोस्ट दिखा देते हैं। यहाँ पर लेते हैं टोस्ट और टेक्स्ट के अंदर दे देते हैं नो। अब नो बटन पर जब क्लिक होगा तब हमारे टोस्ट ओपन होगा और हमको टोस्ट के अंदर नो देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। अब क्या करते हैं, अब दोबारा से एप्लीकेशन को रन करते हैं। यहाँ पर मैं दोबारा से एप्लीकेशन को जब रन करता हूँ तो यहाँ पर हमको देखते हैं, देखो स्क्रीन पर फ़ोन की जो स्क्रीन है वो आपको देखने के लिए मिल रही होगी। तो यहाँ पर हमारा जो डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है, यहाँ पर दोनों बटन भी दिख रही हैं। यस पर क्लिक करते हैं, टोस्ट ओपन हुआ, यस लिखा हुआ है, ठीक है। नो पर क्लिक करते हैं, टोस्ट ओपन हुआ जिस पर नो लिखा हुआ है। तो ये दोनों बटन्स जो हैं हमारी बिल्कुल परफेक्ट काम कर रही हैं। अब देखो, जब हमको रियल टाइम में do you really want to exit ये जो टेक्स्ट है, जब हमको रियल टाइम में ये टेक्स्ट को चेंज करना है तो उसके लिए भी हमारे पास सेम यही चीज़ यूज़ होगी। जैसे हमने बटन्स की आईडी फाइंड करी है, जैसे कि हमने यहाँ पर अभी बटन्स की आईडी फाइंड करी और उसके अंदर ऑन क्लिक लिसनर लगाया, वैसे ही हम जो हमारा टेक्स्ट व्यू है उसकी आईडी फाइंड करेंगे और जो भी डेटा हमको सेट करवाना होगा उस टेक्स्ट व्यू के अंदर वो हम यहाँ से लेकर के उस टेक्स्ट व्यू के अंदर सेट करवा देंगे। बहुत सिंपल है, कोई वो दिक्कत नहीं है उसमें। तो होप सो कैसे ये बनाना है ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। तो फटाफट वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए stay tuned, stay safe, bye bye.